साथियों सभी को नमस्कार, कैसे हो आप सभी? बढ़िया ही होंगे। दोस्तों अपने जो मीटरोलॉजी की क्लास है, दो क्लास हो चुकी है, आज तीसरी क्लास है जिसका नाम है mansoon, मौसम का पूर्वानुमान और green house प्रभाव। दोस्तों सबसे पहले पढ़ेंगे mansoon, तो स्टार्ट करते हैं। mansoon अरबी भाषा का एक शब्द है मेरे दोस्तों। कौन सी भाषा का? अरबी भाषा का, जो बना है मौसम से। कौन से शब्द से है? मौसम से, जिसका अर्थ है दोस्तों सीजन, सीजन यानी कि ऋतुएं, ऋतुएं। ये हो गया। दोबारा से देखिए, mansoon अरबी भाषा का एक शब्द है जो मौसम से बना है, जिसका अर्थ है सीजन या ऋतुएं। अब देखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, mansoon इसके अलावा ऋतुएं, खरीफ, रबी, जायद, ये सभी अरबी भाषा के शब्द है। अरबी के कौन कौन से? mansoon, ऋतु यानी कि खरीफ, रबी और जायद, अरबी भाषा के शब्द है, इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं आगे प्रकार, mansoon के प्रकार। दोस्तों mansoon के सामान्यतः दो प्रकार पाए जाते हैं। कितने प्रकार? दो प्रकार। कौन कौन से? एक तो है दक्षिण पश्चिम mansoon और दोस्तों अपने जो दूसरा है उत्तरी पूर्वी mansoon. यानी कि mansoon के सामान्यतः दो प्रकार पाए जाते हैं भारत में, दक्षिणी पश्चिमी mansoon और उत्तरी पूर्वी mansoon. मेरे दोस्तों अब इनको विस्तार से पढ़ते हैं एक एक करके। पहला है दोस्तों दक्षिण पश्चिमी mansoon. कौन सा mansoon? दक्षिणी पश्चिमी mansoon, दक्षिण पश्चिम mansoon. दोस्तों दक्षिणी पश्चिमी mansoon है, इसका दूसरा नाम है वृहत वर्षाकालीन, वृहत वर्षाकालीन mansoon, क्योंकि यह भारत में सर्वाधिक वर्षा करता है, इसके कारण वृहत वर्षाकालीन mansoon बोलते हैं। कितनी करता है? अस्सी परसेंट। कितनी करता है मेरे दोस्तों? अस्सी परसेंट वर्षा करता है। इसके अलावा इसका प्रवेश होता है दोस्तों भारत में एक जून को। कब? एक जून को। और कहां होता है? केरल के तट पर, केरल के तट पर। इसके बाद में एक जून को केरल के तट पर पहुंचने के बाद में यह संपूर्ण भारत में फैल जाता है और संपूर्ण भारत में वर्षा करता है। इसी कारण ही मतलब अस्सी परसेंट वर्षा करता है, इसी कारण इसको वृहत वर्षाकालीन mansoon भी कहते हैं। इसके अलावा देखते हैं दोस्तों इसकी उत्पत्ति। उत्पत्ति तो इसकी उत्पत्ति हुई है हिंद महासागर से, हिंद महासागर से।
दोस्तों ये संपूर्ण भारत में वर्षा करता है, केवल तमिल तमिलनाडु के पूर्वी घाट को छोड़कर, तमिलनाडु के पूर्वी घाट को छोड़कर यह संपूर्ण भारत में वर्षा करता है मेरे दोस्तों। अब दूसरा है दोस्तों अपने उत्तरी पूर्वी mansoon. कौन सा mansoon? उत्तरी पूर्वी mansoon. पहला हुआ था दक्षिण पश्चिमी mansoon और दूसरा है उत्तरी पूर्वी mansoon, उत्तरी पूर्व mansoon. ठीक है दोस्तों, अब एक चीज देखते हैं एक कि अपने दक्षिण पश्चिम mansoon की भी दो शाखाएं हैं। कितनी शाखाएं? दो शाखाएं, एक और दो। नाम देखते हैं। पहली शाखा है उसका नाम है अरब सागर की शाखा, अरब सागर की शाखा, और दूसरी का नाम है बंगाल की खाड़ी, बंगाल खाड़ी की शाखा या बंगाल की खाड़ी बोल दो। ठीक है, अब जो संपूर्ण जो वर्षा कर रहा है 80% दक्षिणी पश्चिम mansoon, कितनी? 80%, उसकी अरब सागर की शाखा वाला करता है दोस्तों 80%, यानी कि इसको 100% मान लिया हम, मतलब जो ये दक्षिणी पश्चिम में mansoon जितनी वर्षा कर रहा है उसकी ये अरब सागर की शाखा करती है 80% और बंगाल की खाड़ी की शाखा करती है 20%। ये 80% और ये 20% वर्षा करती है दक्षिणी पश्चिम mansoon की टोटल, यानी ये जो टोटल कर रहा है इसकी ये 80% और ये 20% कर रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों उत्तरी पूर्वी mansoon के बारे में। तो दोस्तों इसका दूसरा नाम है चक्रवातीय वर्षा, चक्रवातीय वर्षा या पुनरावर्ती mansoon यानी कि रिट्रीटिंग mansoon, पुनरावर्ती mansoon. ठीक है, ये इसके उपनाम हो गए। अब देखते हैं दोस्तों कि उत्तरी पूर्वी mansoon इसे क्यों कहते हैं। दोस्तों ये उत्तरी पूर्वी दिशा से उठता है या आता है, इसलिए उत्तरी पूर्वी mansoon कहते हैं। लेकिन ये दक्षिण भागों में, भारत के दक्षिण भागों में मतलब वर्षा करता है। आता तो किस दिशा से है? उत्तरी पूर्वी से, लेकिन वर्षा कहां करता है? दक्षिण भागों में, दक्षिण भागों में वर्षा। और दक्षिण भाग में भी कौन कौन से राज्य हैं मुख्य? तमिलनाडु, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश इंपॉर्टेंट है। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में क्या करता है? वर्षा करता है। कौन? उत्तरी पूर्वी mansoon. ये हो गए दोस्तों आपके मुख्य मुख्य दो mansoon जो वेरी इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद में देखते हैं दोस्तों आगे mansoon से संबंधित कुछ टर्म्स। एक टर्म्स है पश्चिमी विक्षोभ, विक्षोभ यानी कि वेस्टर्न डिप्रेशन या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। अब देखिए कि पश्चिमी विक्षोभ क्या होते हैं, तो सुनिए, पश्चिम से आने वाली ऐसे विक्षोभ या पश्चिम से आने वाला mansoon या हवाएं जिनकी वजह से भारत में, जिनकी वजह से भारत में उत्तर व मध्य भारत, भारत में भी कहां जगह मतलब उत्तर व मध्य भारत में सर्दियों की वर्षाएं होती है, वो क्या कहलाते हैं? पश्चिमी विक्षोभ, यानी कि सर्दियों में वर्षा। सर्दियों में भी कहां से? ये अपने दिसंबर, दिसंबर से जनवरी के मध्य, सर्दियों में दिसंबर से जनवरी के मध्य भारत में जिन mansoon या विक्षोभ के कारण वर्षा होती है उसे पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं मेरे दोस्तों। और राजस्थान में इसे जो सर्दियों में वर्षा होती है, सर्दियों में जो वर्षा होती है राजस्थान में इसे बोलते हैं मावठ, और मावठ जिसके कारण होती है उसे भी पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं दोस्तों। ये हो गए आपके पश्चिमी विक्षोभ। अब देखते हैं दोस्तों दूसरा टर्म है अल नीनो प्रभाव। अल नीनो प्रभाव, तो देखिए अल नीनो प्रभाव क्या होता है? ऐसा प्रभाव, ऐसा प्रभाव जिसके कारण जो अपन ने दक्षिणी पश्चिमी mansoon पढ़ा था, दक्षिण पश्चिम mansoon, ये दक्षिणी पश्चिमी mansoon जिस प्रभाव के कारण भारत में आते आते कमजोर पड़ जाता है और सूखे की संभावना हो जाती है, उसे ही क्या बोलते हैं? अल नीनो प्रभाव। दूसरे दोबारा से सुनिए कि ऐसा प्रभाव जिसके कारण दक्षिणी पश्चिमी mansoon भारत में आते आते कमजोर पड़ जाता है और सूखे की संभावना होती है या वर्षा बहुत कम होती है। दक्षिण पश्चिम mansoon भारत में आते आते क्या पड़ जाता है? कमजोर, और क्या होता है? सूखे की संभावना। सूखे की संभावना किस प्रभाव के कारण है? अल नीनो प्रभाव के कारण मेरे दोस्तों। अब अगला देखते हैं दोस्तों आगे, ये हो गया आपके mansoon. अब देखते हैं मेरे दोस्तों मौसम का पूर्वानुमान। मौसम का पूर्वानुमान, यह है मौसम का पूर्वानुमान देखते हैं। तो मौसम को आने से पहले उसका भविष्यवाणी या पूर्वानुमान लगाना ही मौसम का पूर्वानुमान कहलाता है। दोस्तों मौसम का पूर्वानुमान तीन प्रकार से होता है। मौसम का पूर्वानुमान तीन प्रकार से लगाया जा सकता है। कितने प्रकार से? तीन प्रकार से लगाया जा सकता है मेरे दोस्तों। तो कौन कौन से प्रकार है वो? पहला है short term, short term और दूसरा है मीडियम टर्म से, मीडियम टर्म, और तीसरा है मेरे दोस्तों लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म यानी कि ये मतलब लघु अवधि के लिए, लघु अवधि मौसम पूर्वानुमान, ये मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान और ये दीर्घ अवधि मौसम पूर्वानुमान, मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान और ये दीर्घ अवधि मौसम पूर्वानुमान, दीर्घ अवधि मौसम पूर्वानुमान। दोस्तों ये जो शॉर्ट वाला है ये होता है दोस्तों तीन दिन के लिए, तीन दिन से कम के लिए वैलिड या लगाया जाता है। और ये मध्यम अवधि वाला होता है दोस्तों तीन से दस दिन के लिए होता है, तीन से दस दिन के लिए होता है। और ये लॉन्ग वाला होता है दोस्तों दस दिन से अधिक के लिए। दोबारा से समझिए, शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग ये होता है तीन दिन के लिए होता है, और मीडियम वाला होता है तीन से दस, और ये लॉन्ग वाला होता है दस दिन से अधिक, दस दिन से ज्यादा के लिए होता है। अब देखते हैं दोस्तों आगे कि मौसम पूर्वानुमान ज्ञात करने की विधियां। ये तो क्या थे प्रकार, क्या थे ये प्रकार। अब ज्ञात करते हैं मौसम पूर्वानुमान ज्ञात करने की विधियां, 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 method, method of weather forecasting. तो इसकी मुख्यतः दो विधियां हैं। पहला है सिनोप्टिक मेथड, सिनोप्टिक मेथड, और दूसरा है, दूसरा है मेरे दोस्तों स्टेटिकल, स्टेटिकल मेथड। दोस्तों सिनोप्टिक मेथड ये यूज होता है शॉर्ट टर्म वाले के लिए, यानी कि लघु अवधि के लिए, लघु अवधि वाले मौसम पूर्वानुमान के लिए कौन सा मेथड यूज लेते हैं, तो वो लेते हैं सिनोप्टिक। और लघु व दीर्घ दोनों के लिए कौन सा यूज होता है, स्टेटिकल मेथड। अब है दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट मौसम ये पूर्वानुमान वाला, वह है N C M R W F, यानी कि national centre for medium range weather forecasting. और इसका मुख्यालय है कहाँ, नई दिल्ली। कहाँ है मेरे दोस्तों, नई दिल्ली। ये हो गया मौसम का पूर्वानुमान। अब देखते हैं दोस्तों ग्रीन हाउस प्रभाव, ग्रीन हाउस प्रभाव, ग्रीन हाउस प्रभाव, या इसको क्या बोलते हैं दूसरा नाम, ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग।
ग्लोबल वार्मिंग बोल दो या green house effect बोल दो, एक ही बात है। अब देखिए क्या होता है green house effect या ग्लोबल वार्मिंग। पृथ्वी के औसत तापमान में लगातार वृद्धि होना ही क्या कहलाता है? Global warming. लिखिए यहाँ पे पृथ्वी के औसत तापमान, पृथ्वी के औसत तापमान में लगातार वृद्धि होना क्या कहलाता है? ग्लोबल वार्मिंग या ग्रीन हाउस प्रभाव। अब वो कैसे होता है लगातार वृद्धि तापमान में? यह होता है दोस्तों ग्रीन हाउस गैसों के कारण, ग्रीन हाउस गैसों के कारण। अब वो ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी है यह भी समझिएगा। वह है दोस्तों C C O two, C H four, N two O और सी एफ सी। इन गैसों के कारण ये तापमान लगातार बढ़ता है और ग्रीन हाउस प्रभाव होता है। ये कैसे होता है देखिए, कारण बताता हूं। ये गैसें जब मात्रा सामान्य में होती है, मतलब सामान्य मात्रा में होती है, जैसे वायुमंडल में सी ओ टू की मात्रा zero point zero three, zero point zero three होती है, तब तो वह कोई दिक्कत नहीं करती है। लेकिन इसकी मात्रा, मतलब इन गैसों की मात्रा, इन गैसों की मात्रा इससे मतलब सामान्य से ज्यादा वायुमंडल में बढ़ जाती है, तो वह कार्य करेगी ग्रीन हाउस गैसों के रूप में और पृथ्वी के सॉरी वायुमंडल के चारों ओर, वायुमंडल के चारों ओर क्या करेगी? कवर, ऐसे कवर दर्शा देगी, यानी कि आवरण। मतलब इनकी सामान्य मात्रा होगी तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनकी मात्रा सामान्य से अधिक होगी। जैसे एग्जांपल के लिए C O two zero point zero three percent वायुमंडल में पाई जाती है, लेकिन इसकी मात्रा ज्यादा हो गई तो वह कार्य करेगी ग्रीन हाउस गैस के रूप में और पृथ्वी के चारों ओर कवर या वायुमंडल के चारों ओर एक कवर आवरण कर लेगी, जिससे सूर्य से आने वाली किरणें, ये सूर्य है मान लो, सूर्य से आने वाली किरणें अंदर प्रवेश तो कर जाएगी, लेकिन पृथ्वी से टकरा करे वापस आएगी यहाँ पर और वापस यहीं रह जाएगी, यानी कि बाहर नहीं जा पाएगी। इसके कारण लगातार टेम्परेचर में, लगातार तापमान में क्या होती है दोस्तों? वृद्धि होती है। इसी कारण ग्रीन हाउस प्रभाव होता है या ग्लोबल वार्मिंग होता है मेरे दोस्तों। अब देखते हैं कि ग्रीन हाउस गैसें हैं ये किन किन गैस का कितना कितना ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान है मेरे दोस्तों। तो दोस्तों अपने सी ओ टू का योगदान है सर्वाधिक छिहत्तर परसेंट और सी एच फोर का है सोलह परसेंट, एन टू ओ का है छह परसेंट और सी एफ सी का है सबसे कम दो परसेंट। याद करो सब में छह छह आ रहा है, एक में दो आ रहा है, तो छिहत्तर, सोलह, छह और दो परसेंट योगदान देती है ये गैसें।
अब इनमें से आ जाए, मतलब सबसे पहले पूछे कि कौन green house गैसें कौन कौन से हैं, तो ये तीनों है। लेकिन ऐसे है कि मुख्य green house गैस कौन सी है, तो दोस्तों वह है, है CO2, जो छिहत्तर परसेंट green house प्रभाव में योगदान, योगदान अपना देती है मेरे दोस्तों। तो ये हो गया अपने आज का टॉपिक तीसरा, जिसमें हमने पढ़ा mansoon ये, और इसके अलावा मौसम का पूर्वानुमान और green house प्रभाव के बारे में। जब तक दोस्तों धन्यवाद।